नमस्कार, आज की इस वीडियो में आपका स्वागत है। आज का हमारा विषय है चंद्र पर्वत पर पाए जाने वाले शुभ और अशुभ चिन्हों का क्या फल होता है, इसे समझने का प्रयास इस वीडियो में करेंगे। चंद्र पर्वत, यहाँ हमने देखा था कि तर्जनी कनिष्ठ, जो हमारी कनिष्ठा उंगली है, कनिष्ठा उंगली के नीचे यहाँ पर बुध पर्वत है और इसके नीचे यहाँ मंगल पर्वत है। और जो मंगल पर्वत को आप छोड़ देते हैं तो मंगल पर्वत से के बाद का जो क्षेत्र है हमारा, अगर हम अंगूठे के नीचे से बिल्कुल एक लाइन ले आए और ये जो बिल्कुल उसका क्षेत्र है, ऊपर का क्षेत्र जो है ये मंगल क्षेत्र, और नीचे का ये जो क्षेत्र है ये क्षेत्र कहा जाता है चंद्रमा का क्षेत्र। तो जो चंद्रमा का क्षेत्र है इस पर शुभ और अशुभ चिन्हों का क्या फल रहता है, इसके बारे में जरा हम विस्तार से इस वीडियो में चर्चा करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ बात करते हैं कि यहाँ शुभ चिन्ह कौन कौन से हैं। तो शुभ चिन्ह में यहाँ हम बात करते हैं त्रिकोण की। त्रिकोण जो है, अगर स्वतंत्र त्रिकोण आपको कहीं भी चंद्र पर्वत पर दिखाई दे तो वो निश्चित रूप से शुभ चिन्ह है। स्वतंत्र त्रिकोण जहां ज्ञान का चिन्ह माना जाता है, तो ऐसे व्यक्ति सहज कल्पनाशीलता उनमें बहुत अच्छी होती है, सहज ज्ञान होता है, पूर्वाभास की क्षमता उनमें अच्छी होती है। ऐसे व्यक्ति में दिव्य ज्ञान से जुड़े हुए जो कार्य हैं, पूर्वाभास से जुड़े हुए जो कार्य हैं, भविष्यवाणी करना या भविष्य में क्या हो रहा है इसका अंदाजा लगाना, इस प्रकार की जो काम है, या किसी घटना के पूर्वाभास को अनुभव करना, विशेष रूप से चंद्रमा की जो गुण होते हैं जैसे कि मानसिक शक्ति का विशेष हो जाना, कल्पना शक्ति का विशेष हो जाना, ये सब जो क्षमताएं हैं, रेकी है, हीलिंग है, इस तरह के कार्यों में जुड़े हुए जो लोग हैं जिनको आवश्यकता रहती है मजबूत मानसिक शक्ति की, उन लोगों में इस तरह के चिन्ह विशेष रूप से देखे जाते हैं। ये अगर किसी लेखक के हाथ में हो तो या किसी कवि के हाथ में हो तो उसकी कल्पनाशीलता बहुत अच्छी होने से, प्रकृति प्रेम और सौंदर्य प्रकृति का बहुत अच्छा बोध जो है, सौंदर्य बोध जो है बहुत अच्छा होने से ये व्यक्ति अच्छे कवि या अच्छे लेखक भी होते हैं। तो ये निश्चित रूप से बहुत ही शुभ चिन्ह हस्तरेखा शास्त्र में माना जाता है। इसके बाद यदि हम बात करते हैं अगले शुभ चिन्ह की, वर्ग चिन्ह। जो स्क्वायर चिन्ह है ये भी चंद्र पर्वत पर बहुत शुभ माना जाता है। ये जहां हमारी कल्पनाशीलता को नियंत्रित करता है और उसे एक, एक बिल्कुल पॉजिटिव वे में आगे बढ़ाता है, सकारात्मकता उसमें दे देता है। साथ ही साथ ये रोग जो चंद्रमा के संबंधित होते हैं उनसे सुरक्षा प्रदान करता है। ये अभिमान नहीं आने देता है।
गर्व अभिमान जो होता है, गर्व बहुत ज्यादा हो जाना या अभिमान बहुत ज्यादा हो जाना, ये उसको सीमित करता है। इस कारण से ऐसे व्यक्ति को अपनी शक्तियां, अपनी क्षमताओं पर अभिमान नहीं होता है। तो ये इसका बहुत शुभ चिन्ह हम यहाँ देखते हैं चंद्र पर्वत पर। एक चंद्र पर्वत पर स्क्वायर जो होना, रोग समस्याएं, मानसिक जो समस्याएं हैं उन पर भी नियंत्रण पैदा करता है और चंद्रमा के संबंधित रोग जिन्हें जलीय रोग कहा जा सकता है, इन पर भी नियंत्रण पैदा करता है। इनको उनको रोग कम होते हैं इस तरह के। अगर हो गए हैं तो स्क्वायर चिन्ह हाथ में उभर आया तो जल्दी ही वो इसे सुरक्षा प्रदान करेगा और ठीक हो जाते हैं। अब यदि हम इसमें बात करते हैं अगले शुभ चिन्ह की, तो अगला शुभ चिन्ह जो इसमें देखा जाता है वो है स्टार। स्टार जो है, अगर आपको स्टार को यहां शुभ और अशुभ दोनों श्रेणियों में रखा गया है। यदि किसी व्यक्ति के चंद्र पर्वत पर आपको स्टार दिखाई दे और ये स्टार बहुत अच्छा सुविकसित हो और बहुत अच्छे सुविकसित चंद्रमा पर हो, यानी कि चंद्रमा भी बहुत अच्छा है, उठाव लिए हुए है, उभार बहुत अच्छा है, उसका जो चिकनाई है, उस पर जो स्मूथनेस है वो दिखाई दे रही है, बहुत अच्छा चंद्र पर्वत है और उस पर आपको ये स्टार दिखाई दे तो ये निश्चित रूप से चंद्रमा के संबंधित सभी गुणों को विशेष रूप से बढ़ा देगा। ऐसे व्यक्ति की मानसिक शक्ति कमाल की होती है, ऐसे व्यक्ति की जो लेखन की क्षमताएं हैं वो बहुत कमाल की होती हैं, ऐसे व्यक्ति की सभी प्रकार की चंद्रमा के संबंधित जो गुण हैं वो बढ़ जाते हैं। तो जहां इसके हम देखते हैं कि कल्पना शक्ति, लेखन शक्ति हो जाती है, खोजी ऐसा व्यक्ति बहुत अच्छा होता है, प्रकृति से प्रेम ऐसे व्यक्ति को बहुत हो जाता है, तो प्रकृति प्रेमी होता है, प्रकृति का बोध बहुत अच्छा होता है। और इसीलिए जो भावात्मक कविताएं लिखने वाले लोग हैं, भावात्मक लेखन वाले जो लोग हैं, भाव प्रधान जो लोग हैं, वो चंद्रमा के गुण के कारण होते हैं। ऐसा व्यक्ति यदि पेंटिंग करता है या इनमें आप समझिए कि कलाओं में है, तो भी उसमें प्रकृति की वो सहज समझ दिखाई देती है। तो चंद्रमा पर नक्षत्र चिन्ह जो है या सितारे का चिन्ह, स्टार का चिन्ह बहुत ही शुभ माना गया है। किंतु यदि आपको ये चिन्ह दो कारणों से आपको यह अशुभ फल दे सकता है। एक तो यदि चंद्रमा शुभ नहीं है, अशुभ चंद्रमा पर नक्षत्र चिन्ह दिखाई दे, या फिर नक्षत्र चिन्ह खुद ही बहुत विकृत, बहुत बदसूरत सा आपको दिखाई दे रहा है, तो उस स्थिति में नक्षत्र चिन्ह के अशुभ फल दिखाई देंगे। अब अशुभ फल क्या रहेंगे? ऐसे व्यक्ति को मानसिक रोग ज्यादा होता है, मानसिक रोग ज्यादा होता है, कल्पना शक्ति ऐसे व्यक्ति की प्रभावित हो जाती है और कल्पना शक्ति बहुत ज्यादा कल्पनाशील हो जाता है व्यक्ति। ज्यादा कल्पना वाला व्यक्ति ज्यादा रोगग्रस्त, ज्यादा मानसिक परेशानियों में घिर जाता है। तो हम इसे एक तरह का उन्माद की स्थिति कह सकते हैं, हो जाती है। साथ ही साथ यहाँ पर स्टार दिखाई देना मानसिक रोग के साथ साथ ही जल में डूबने का भय बना देता है। जलीय यात्रा से ऐसे व्यक्ति को खतरा होता है और जल के संबंधित रोग दोष की संभावना बहुत अधिक ऐसे व्यक्ति के हाथ में होती है।
ये होता है कि जब किसी व्यक्ति के हाथ में आपको स्टार चिन्ह दिखाई दे। अब यदि आपको किसी व्यक्ति के हाथ में यहाँ त्रिशूल का चिन्ह दिखाई दे तो त्रिशूल का चिन्ह किसी व्यक्ति के चंद्र पर्वत पर बहुत ही शुभ माना जाता है। ये निश्चित रूप से बिना किसी अशुभ परिणाम के देखा गया है। यहाँ एक तो चंद्र जो है, चंद्रमा के जो स्वामी हैं उन्हें भगवान शिव कहा जाता है और चंद्रमा को सोम, इसीलिए भगवान शिव को सोमेश्वर भी कहा जाता है, जो चंद्र के स्वामी हैं। अब चंद्रमा के अधिपति होने के कारण चंद्र पर्वत पर त्रिशूल विशेष शुभ फल कारक माना जाता है। ऐसा व्यक्ति प्रकृति से बहुत प्रेम करता है। ऐसे व्यक्ति की लेखन क्षमताएं असीमित रूप से बहुत अच्छी देखी गई हैं। जिन हाथों में ये देखा गया है वो यदि लेखक हैं या कवि हैं तो बहुत अच्छा लेखन करते हैं और सभी प्रकार से ये निश्चित रूप से बहुत शुभ परिणाम देने वाला चिन्ह हम कह सकते हैं। एक दूसरी बात जो है हमारी कि त्रिशूल चिन्ह जो है वो कहीं ना कहीं विशेष योग्यता का चिन्ह माना जाता है। तो ऐसा व्यक्ति जिस भी चंद्रमा के क्षेत्र में होगा उसमें बहुत विशिष्ट योग्यता प्रदर्शित करेगा। तो ये भी इसमें बहुत ही विशेष बात है। तो चंद्रमा यहाँ बहुत ही शुभ फलदायक हो जाता है यदि उस पर आपको मिलता है त्रिशूल का चिन्ह। अब यदि आपको चंद्रमा पर खड़ी रेखा दिखाई दे, चंद्रमा पर खड़ी रेखा बहुत शुभ होती है, ये कल्पना शक्ति को बढ़ा देती है, साथ ही साथ चंद्रमा के सभी गुणों में वृद्धि करती है। ऐसे व्यक्ति को कल्पनाशीलता और चंद्रमा के गुणों में अच्छा फल मिलता है। किंतु यदि आपको यहां कई खड़ी रेखाएं दिखाई दें, अगर आप चंद्रमा के फ्लो को समझें तो चंद्रमा का फ्लो कुछ इस तरह होता है। आप सहज उसके ढलान को देखेंगे तो कुछ इस तरह का ढलान आपको चंद्रमा का ऊपर की ओर दिखाई देता है। ये ज्यादा खड़ी रेखाएं इसमें बाधा पैदा करती है। इसलिए अगर यहां बहुत सारी खड़ी रेखाएं आपको दिखाई दें, अगर वो एक दूसरे को काट पीट नहीं रही हैं, वो टकरा नहीं रही हैं, तो ये शुभ तो हैं, किंतु बहुत ज्यादा खड़ी रेखाएं एक समस्या पैदा करती हैं। व्यक्ति के हाथ में बहुत खड़ी रेखाएं दिखाई दें चंद्र पर्वत पर तो ये आराम की कमी देती है। ऐसे व्यक्ति में चंचलताएं बहुत अधिक होती हैं और क्योंकि चंचलता बहुत अधिक होती है तो इसलिए वह टिक कर नहीं बैठ सकता है, तो वो लगातार यात्राएं करता है, खूब घूमता फिरता है। ये हालांकि अच्छा भी हो सकता है, लेकिन ये इसमें आराम की कमी करता है। तो ऐसे व्यक्ति को यात्राएं बहुत अधिक होती हैं। शांति रूप से ऐसे आप देखेंगे तो ऐसे व्यक्ति स्थिरता से बैठकर कोई काम नहीं कर पाता है, वो इधर उधर घूमता रहता है, ज्यादा एनर्जेटिक होता है, ज्यादा मूवेबल भी होता है, तो यात्राएं अधिक करता है। ये इसलिए थोड़ी सी समस्याएं पैदा करता है। अब इसके साथ अगर हम बात करते हैं, आप देखते हैं किसी व्यक्ति के चंद्र पर्वत पर आपको यहां पर एक क्रॉस दिखाई दे।
अब क्रॉस क्योंकि एक बहुत अशुभ चिन्ह है, तो पर्वत पर क्रॉस चिन्ह किसी के दिखाई दे तो चंद्र पर्वत पर क्रॉस चिन्ह में जहां निराशावादिता बहुत आ जाती है, कल्पना शक्ति को ये बहुत प्रभावित करता है, मानसिक अस्वस्थता को ये पैदा करता है, साथ ही साथ ये प्रमेह रोग, मूत्र के संबंधित रोग, यूरिनरी ट्रैक्ट से रिलेटेड, किडनी से रिलेटेड रोग जो है ये बहुत पैदा करता है। खासतौर पर यूरिनरी ट्रैक्ट से रिलेटेड जो बीमारियां होती हैं वो यहाँ काफी दिखाई देती हैं। तो ये एक समस्या इसमें आमतौर पर देखी गई है जब चंद्रमा के पर्वत पर आपको क्रॉस दिखाई देता है। तो निश्चित रूप से ये बहुत अशुभ चिन्ह है और हाथ में अगर चंद्र पर्वत पर दिखाई दे तो समस्याएं पैदा करेगा। इसके अलावा यदि आपको किसी व्यक्ति के हाथ में यहां तिल दिखाई देता है, अब चंद्रमा के पर्वत पर काला तिल यदि उभर आता है तो ये रोग का संकेत है, ये मानसिक अस्वस्थता का संकेत है, ये गंभीर रूप से दौरे जैसी समस्याएं पैदा कर सकता है। ऐसे व्यक्ति को अचानक मानसिक रोग उत्पन्न हो सकते हैं, ग्रंथि संबंधित रोग पैदा हो सकते हैं, जो हमारी एंडोक्राइन ग्लैंड है उनमें भी ये रोग पैदा करता है, जैसे कि आपको मधुमेह जैसी समस्याएं जो होती हैं। और सबसे विशेष बात जो है कि मानसिक रोग की निश्चितता ये संकेत देता है कि जब ये होता है तो आपको मानसिक या फिर जिसे हम कहते हैं कि नर्वस सिस्टम से रिलेटेड बीमारियां जो हैं उनके होने की संभावना बहुत अधिक होती है, जैसा कि मिर्गी जैसे दौरे हम देखते हैं वो इसमें विशेष संभावनाएं होती हैं। तो ये निश्चित रूप से शुभ चिन्ह नहीं है हाथ में उभरना। और इसके बाद यदि हम बात करते हैं द्वीप चिन्ह की, द्वीप चिन्ह जब भी किसी पर्वत पर दिखाई देता है तो द्वीप चिन्ह का दिखाई देना उस पर्वत के गुणों में कमी करता है। यहां अगर आपको चंद्र पर्वत पर द्वीप चिन्ह दिखाई दे रहा है तो सबसे मेन आपको समस्या क्या दिखाई देती है कि ऐसे व्यक्ति की कल्पनाशीलता में कमी आती है। ऐसा व्यक्ति बोलता बहुत है, वाचाल हो जाता है, लेकिन कल्पनाएं नहीं कर पाता है ठीक से, तो उसकी वो एक तरह से कल्पनाओं की सीमाएं जो है, कल्पनाशीलता कम होती है और इसी कारण ऐसा व्यक्ति लेखन में, काव्य में या किसी इस तरह के काम में है जिसमें कल्पनाशीलता की बहुत आवश्यकता है तो उसमें बहुत अच्छी सफलता प्राप्त नहीं कर पाता है। एक तो ये समस्या रहती है। दूसरा, द्वीप होने पर जल से भय रहता है ऐसे व्यक्ति को, और ऐसे व्यक्ति की यात्राएं जो है वो बहुत बाधक होती हैं। ऐसा व्यक्ति यात्राओं से सफलता बहुत आसानी से नहीं पा सकता है। तो ये भी एक दूसरी समस्या हम देखते हैं जब आपको चंद्र पर्वत पर द्वीप दिखाई देता है। अब यदि आपको चंद्र पर्वत पर वृत्त यानी कि एक सर्कल दिखाई दे, तो चंद्र पर्वत पर सर्कल का दिखाई देना निश्चित रूप से शुभ नहीं माना जाता। वैसे तो मैं एक सामान्य नियम आपको बता चुका हूं कि हृदय रेखा की जो सीध है इससे नीचे जहां भी आपको वृत्त दिखाई देता है, कहीं भी वृत्त शुभ परिणाम हथेली में निचले हिस्से पर नहीं देता है। वृत्त यहां पर शोर टेम्पर्ड बना देता है, तुनक मिजाजी ऐसा व्यक्ति हो जाता है, जरा सी बात हुई और वो चिढ़ गया। ऐसे व्यक्ति को मानसिक रोग, नशे की लत की संभावना बहुत अधिक होती है। तो ऐसे व्यक्ति को नशे की लत हो सकती है, रोग बार बार होते रहते हैं ऐसे व्यक्ति को, तो ऐसे व्यक्ति के शरीर में रोग की अधिकता रहती है। तो रोग, नशे की अधिकता, आदतें बुरी जल्दी लग जाती हैं ऐसे व्यक्ति को, तो ये निश्चित रूप से शुभ चिन्ह नहीं माना जा सकता है। अगर आपको यहां दिखाई दे किसी व्यक्ति के जालिका चिन्ह, जालिका चिन्ह जो है वो चंद्र पर्वत पर सर्वाधिक बुरा चिन्ह माना जाता है। एक तो ये व्यक्ति की निर्णय शक्ति को प्रभावित करता है, असमंजस पैदा करता है। तो ऐसा व्यक्ति मानसिक, क्योंकि ये मन पर आप समझिए कि ग्रसित हो गया है, मन खराब हो गया है, तो ऐसी स्थिति में मन जो है वो स्थिर नहीं रहता है। ऐसा व्यक्ति बहुत ज़्यादा अस्थिर मन का होता है, वो डिसीजन उसके इससे बहुत बुरी तरह प्रभावित होते हैं। ऐसे व्यक्ति की मानसिक स्थिति अच्छी नहीं रहती है, तो शकी होना, वहमी होना, थोड़ा सा बार बार एक दूसरे को आरोपित करना, व्यंग मारना, ताने मारना, इस तरह की समस्याएं ऐसे व्यक्ति में ज़्यादा देखी गई हैं। दूसरा ये भी हम बात करते हैं कि यदि जाल हो तो मिर्गी जैसे दौरे जो है ना, जो नर्वस सिस्टम के संबंधित रोग शरीर में रहते हैं, वो अधिकता में देखे जाते हैं ऐसे लोगों के जिनके यहाँ जालिका चिन्ह होती है। एक दूसरी और इसमें चिन्ह है, ये चिन्ह तो ये हैं जो आपको सामुद्रिक हस्तरेखा शास्त्रों के किताबों में अक्सर मिल जाएंगे। कुछ चिन्ह ऐसे भी होते हैं, आपको यहाँ अगर बहुत आड़ी रेखाएं दिखाई दे रही हैं हथेली के निचले सिरे पर, चंद्रमा के, जो हमारा चंद्रमा पर्वत है, ये चंद्र पर्वत हो गया हमारा, तो बिल्कुल निचले सिरे पर मणिबद्ध से ऊपर की ओर जो हिस्सा है ये आदतों का हिस्सा माना जाता है। ये वाला जो निचला हिस्सा है ये आदतों के, विशेष रूप से आदतों के बारे में देखा जाता है। अगर यहां आपको नीचे बहुत आड़ी रेखाएं दिखाई दें, टूटन फूटन बहुत दिखाई दे, कटती फटती सी दिखाई दे रेखाएं, तो ऐसे व्यक्ति को व्यसनी होता है। ऐसा व्यक्ति, ऐसे व्यक्ति को आदतें जल्दी पकड़ लेती हैं। ये जरूरी नहीं कि ये व्यक्ति बहुत शराबी हो या बहुत नशा करता हो, लेकिन ऐसे लोगों को ज्यादा सावधानी बरतनी चाहिए, क्योंकि उनके मन में किसी आदत को पकड़ने की जो स्पीड है, आदत को पकड़ने की जो क्षमताएं हैं वो ज्यादा हैं। तो ऐसा व्यक्ति जल्दी किसी भी आदत को पकड़ लेता है, अच्छी और बुरी दोनों को। तो ऐसे व्यक्ति को बहुत ध्यान रखना चाहिए कि वो, क्योंकि उसका मन जो है वो जल्दी एक्सेप्ट कर लेता है बाहरी चीज को अननोइंगली, उसे पता ही नहीं चलता कब वो शराबी हो जाता है, कब वो नशेड़ी हो जाता है। तो ऐसे व्यक्ति को ज्यादा सावधानी की जरूरत है। अगर आपके यहाँ पर बहुत सारे कटी फटी टूटी फूटी रेखाएं हैं तो आपको ज्यादा सावधानी रखने की जरूरत है। तो ये हमने बात की चंद्र पर्वत के बारे में।
चंद्र पर्वत क्योंकि मन का है, यहाँ हम सभी गुणधर्म किसी भी पर्वत के नहीं बता सकते, कारण कि ये बहुत विस्तारित बात होती है, तो हम इसे संक्षेप में बताने की कोशिश करते हैं। आप यदि इसे ठीक से समझना चाहते हैं तो आपको ग्रहों की प्रकृति समझनी होगी, संकेतों की प्रकृति समझनी होगी। यदि दोनों चीज आप समझ सकते हैं तो अपने आप ही आप इसका फल निर्धारित कर पाएंगे कि इसका क्या परिणाम होगा, क्योंकि बाकी चीजों को जोड़कर ही परिणाम निकलता है। किसी एक चिन्ह के हो जाने से व्यक्ति असफल हो जाएगा, व्यक्ति बीमार हो जाएगा, ऐसा नहीं है। एक चिन्ह एक पक्ष दिखाता है, आप अगर बाकी चीजों में जोड़ दें, यानी कि यदि किसी व्यक्ति के सभी पर्वत बिल्कुल ठीक ठाक हैं और चंद्र पर्वत पर आपको जालिका दिखाई दे रही है तो फिर क्या होगा? अब बाकी सब कुछ ठीक है हाथ में, चंद्र पर्वत पर जाली से ऐसा नहीं कि व्यक्ति को मिर्गी हो जाएगा या दौरे होने लगेंगे, इस तरह की समस्या नहीं हो सकती है, क्योंकि ऐसे व्यक्ति के बाकी शारीरिक क्षमताएं बहुत अच्छी हैं। तो फिर आपको क्या समस्या दिखाई देगी? तो आपको समस्या क्या दिखाई देगी कि व्यक्ति बेचैन बहुत रहेगा, ऐसे व्यक्ति में मानसिक स्थिरता की कुछ अभाव हो सकता है, बस। इसके अलावा आपको अधिक रोग, अधिक समस्याएं दिखाई नहीं देंगी। और ऐसा व्यक्ति यदि शिव उपासक होता है तो धीरे धीरे आप क्या देखते हैं, जाली का चिन्ह गायब होने लगता है, समस्याएं समाप्त होने लगती हैं। तो ये आप मानिए कि ये बहुत बुरे तब हो जाते हैं जब आपका पर्वत भी खराब है और उस पर बुरे चिन्ह भी उभर आए हैं, तब ये ज्यादा खराब हो जाता है। और शुभ चिन्ह भी अगर खराब पर्वत पर होंगे तो परिणाम उलटने लगता है। तो आज की वीडियो में इतना ही, अगली वीडियो में अगले विषय के साथ, तब तक आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।